Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षाबंधन स्पेशल ट्रेनों के बारे में। पार्ट टू है ये। जी हाँ, पार्ट वन मैंने बना रखा है चैनल के ऊपर, आप जाके देख सकते हैं। तो ये पार्ट टू वीडियो है, इसके अंदर मैं बाकी के ट्रेनों के बारे में बता रहा हूँ जो मैंने पार्ट वन में नहीं बताई थी। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कौन कौन सी स्पेशल ट्रेनों की संख्या को बढ़ाया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस रक्षाबंधन स्पेशल और ईद के त्यौहार पर तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और लाल वाला बटन दबा के, ताकि रेलवे से जुड़ी कोई भी खबर आए तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो पहली ट्रेन है आपकी जनशताब्दी एक्सप्रेस, जो हजरत निजामुद्दीन से कोटा के बीच चलाई जाती। कोटा में सभी लोग पता है कि कोटा में बच्चे लोग बहुत पढ़ने जाते हैं, यानी विद्यार्थियों की संख्या बहुत ज़्यादा है। देश दुनिया के तमाम लोगों जो है कोटा में पढ़ने के लिए आते हैं और ऐसे हालात में जी हाँ दोस्तों, रक्षाबंधन स्पेशल के लिए तो कोटा से ट्रेन चलना लाजमी थी। जी हाँ, क्योंकि कोटा में काफ़ी बच्चे हैं जो अपने घर परिवार लौटना चाहते हैं रक्षाबंधन स्पेशल मनाने के लिए। तो दोस्तों ये सभी जो है आपकी ट्रेनों की संख्या बढ़ा दी गई है। गाड़ी का नंबर एक सौ बीस उनसठ अप और एक सौ बीस साठ, यानी कोटा से हजरत निजामुद्दीन यानी दिल्ली, और दिल्ली से आप कोटा के बीच जो है जा सकते हैं। चलिए अगली ट्रेन के बारे में जानते हैं, ताप्ती गंगा एक्सप्रेस। ताप्ती गंगा एक्सप्रेस आप सभी को पता है ये सूरत से, जी हाँ दोस्तों, ये ट्रेन बहुत ही स्पेशल है क्योंकि यहाँ से जब जाने वाली सिर्फ दो ही ट्रेनें हैं। तो इन दो ट्रेनों में ये ताप्ती गंगा भी स्पेशल एक ट्रेन है जो बहुत ही ज़्यादा, जी हाँ दोस्तों, सूरत से छपरा के बीच चलाई जाती है। बहुत ही ज़्यादा इसमें गर्दी देखने को मिलती है, जिसकी वजह से इसकी संख्या को बढ़ा दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, और इसी रूट पर और ट्रेनें चालू कर दी हैं, यानी कि सेम इसी सूरत से छपरा जाने के लिए और भी स्पेशल ट्रेनों की संख्या बढ़ा दी गई है। तो एक सौ नब्बे पैंतालीस इसका नंबर है और एक सौ नब्बे छियालीस छपरा से सूरत आने के लिए और सूरत से छपरा जाने के लिए। तो जो भी भाई बहन या प्रवासी मजदूरगण या जो भी विद्यार्थीगण है, जो भी भाई हैं, जो भी अपने परिवार से मिलना जाना चाहते हैं, वो ट्रेन का बुकिंग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी ट्रेन है। अगली ट्रेन है आपकी जनशताब्दी एक्सप्रेस। ये बेंगलुरु सिटी से हुबली के लिए चलाई जाती है। जी हाँ, जो भी इस रूट पर सफ़र करना चाहते हो या इस रूट के माध्यम से अपने गाँव देश जाना चाहते हैं तो वो जल्द से जल्द इस टिकट जो है ट्रेन की बुकिंग करवा सकते हैं। चलिए अगली ट्रेन के देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली ट्रेन है आपकी तिरुवनंतपुरम से नई दिल्ली के बीच चलाई जाती है गाड़ी। जी हाँ दोस्तों, नई दिल्ली से तिरुवनंतपुरम के बीच जिनको भी सफ़र करना है, जो भी यात्रीगण या फिर जो भी प्रवासीगण हैं, वो जो है इसको बुकिंग करवा सकते हैं। नेक्स्ट ट्रेन के बारे में देख लेते हैं। जी हाँ, अगली ट्रेन है आपकी कोणार्क एक्सप्रेस, जो छत्रपति शिवाजी टर्मिनस से होके भुवनेश्वर के लिए जाती है। जी हाँ, यहाँ पे बहुत ही कम रूट है, इस रूट पर चलने वाली ट्रेनों की संख्या बहुत ही कम है, लेकिन इस समय सिर्फ और सिर्फ स्पेशल ट्रेनों की संख्या बढ़ाई गई है क्योंकि त्यौहार है, फेस्टिवल है और फेस्टिवल में सभी लोग अपने अपने गाँव जाना चाहते हैं। तो एक सौ दस उन्नीस डाउन है, एक सौ दस बीस अप है और ये छत्रपति शिवाजी मुंबई यानी से मुंबई से भुवनेश्वर, भुवनेश्वर से मुंबई के बीच चलाई जाती है। तो आप इस ट्रेन की भी बुकिंग करवा सकते हैं। अगली ट्रेन है आपकी कामायनी एक्सप्रेस। जी हाँ, ये भी बहुत ही फेमस ट्रेनों में से एक है। मुंबई से अगर आप हैं तो आप सभी को पता होगा कामायनी एक्सप्रेस के बारे में। जी हाँ, इसकी संख्या को बढ़ा दिया गया है। तो आप सभी के लिए अच्छी खबर यह है कि कामायनी एक्सप्रेस में आपको अब टिकट मिल जाएंगे क्योंकि इस रूट पर स्पेशल ट्रेनों की संख्या बढ़ाया गया है, यानी कि ये ट्रेन के साथ साथ और ट्रेनें चलाई जा रही हैं जो लोकमान्य तिलक से वाराणसी के लिए जाएंगे। तो जो भी भाई बहन या मजदूरगण, जो भी भाई जो भी जाना चाहते हैं अपने गांव देश, तो उनके लिए बहुत अच्छी ट्रेन है, वो जल्द से जल्द इसकी बुकिंग करवा सकते हैं।
नेक्स्ट ट्रेन है आपकी, जी हाँ दोस्तों, ये ट्रेन है आपकी हजूर साहिब नांदेड़ से अमृतसर के बीच चलाई जाती है। सचखंड एक्सप्रेस नाम है इस ट्रेन का। जी हाँ, तो जो भी भाईगण या प्रवासी मजदूरगण जब भी जाना चाहते हैं इस ट्रेन के या इस रूट के अंदर, यानी अमृतसर से हुजूर साहिब नांदेड़ के बीच में, तो इस ट्रेन से बुकिंग करवा सकते हैं। चलिए अगली ट्रेन के बारे में जान लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली ट्रेन है आपकी लखनऊ मेल। जी हाँ, ये लखनऊ से दिल्ली, दिल्ली से लखनऊ के बीच चलाई जाती है। ये उत्तर प्रदेश में से जी हाँ दोस्तों बहुत ही फेमस ट्रेन है, क्योंकि लखनऊ मेल से काफ़ी लोग यात्रा करना चाहते हैं। जी, क्योंकि ये रूट क्या है, दिल्ली से लखनऊ वाला रूट ऐसा है कि यहाँ पे बहुत से लोग हैं जो लोकल हैं, यानी कि जो उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, कुछ लोग दिल्ली के हैं। तो ये तमाम लोग जो है सफ़र करने के लिए इच्छुक थे और काफ़ी लोगों का कमेंट भी आया था कि लखनऊ मेल शुरू हुई या नहीं, तो लखनऊ मेल शुरू भी कर दी है, इसकी संख्या को भी बढ़ा दिया गया है स्पेशल ट्रेनों की। तो आप सभी के लिए अच्छा है कि आप जो है इसकी बुकिंग करवा सकते हैं। अगली ट्रेन है आपकी जनशताब्दी एक्सप्रेस, जो हावड़ा से बारबिल के बीच चलाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे इस रूट पर और स्पेशल ट्रेनों की संख्या बढ़ा दी गई है। तो आप में से जो भी मजदूर भाई बहन या फिर जो भी यात्रीगण सफ़र करना चाहते हैं इस रूट के जी हाँ दोस्तों, यानी हावड़ा से बरबिल के बीच, तो आपके लिए अच्छी खबर है कि आपके लिए ट्रेनों की संख्या को बढ़ा दिया गया है इस त्यौहार के सीजन में। तो आप जल्द से जल्द जाके बुकिंग करवा सकते हैं। जी हाँ, आपको टिकट आराम से मिल जाएगा, ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं आप IRCTC के वेबसाइट पे। सुबह आठ बजे से इसकी स्लीपर क्लास की बुकिंग चालू हो जाती है, या फिर आप सुबह तत्काल बुकिंग भी कर सकते हैं। तत्काल बुकिंग दस बजे से जो है एसी के लिए चालू होती है और ग्यारह बजे से नॉन एसी के लिए चालू होती है। अगली ट्रेन देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली ट्रेन है आपकी दुरंतो एक्सप्रेस, जो चालू कर दी गई है, हावड़ा से नई दिल्ली के बीच चलाई जा रही है। और दुरंतो एक्सप्रेस में आपको स्लीपर का भी टिकट मिल जाएगा, तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए कि आपको लगता है कि दुरंतो में सिर्फ एसी का ही नहीं, स्लीपर भी इसमें जोड़ा गया है, स्पेशल है इसलिए। और बाकी के टाइम पे तो नहीं होता ट्रेन में स्लीपर क्लास दुरंतो में, लेकिन इस समय है तो आप जो है दुरंतो में भी बुकिंग करवा सकते हैं। जो भी यात्रीगण जाना चाहते हैं अपने गांव देश, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी ट्रेन है। जी हाँ दोस्तों, तो जल्द से जल्द आप इसकी बुकिंग करवा सकते हैं। दुरंतो बहुत ही तेज़ यानी सुपर फास्ट में से आती है जो जाती है। चलिए अगले ट्रेन देख लेते हैं जामनगर से तिरुनेलवेली के लिए। जी हाँ दोस्तों, तो इस रूट पर भी जो भी मजदूर भाई बहन सफ़र करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि ये ट्रेन जो है चालू कर दी गई है। एक सौ पंचानवे पाँच सौ अठहत्तर, एक सौ पंचानवे पाँच सौ सतहत्तर अप एंड डाउन है, यानी कि जामनगर से आप तिरुन तिरुनेलवेली भी जा सकते हैं और तिरुनेलवेली से जामनगर भी जा सकते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारी ट्रेनें और भी हैं। जी हाँ दोस्तों, लिस्ट है हमारे पास लंबी चौड़ी, और आप सभी को जी हाँ दोस्तों अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके आप हमसे लिस्ट ले सकते हैं। आप राज्य में आपका नाम लिखना होगा, आपका राज्य का नाम लिखना होगा, यानी कि आपका नाम और आपके राज्य का नाम या फिर आपके शहर का नाम, ताकि हमें पता चले कि आप किस रूट से मतलब जाना चाहते हैं, कि आपकी शहर में कौन कौन सी स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं। तो तिरुवनंतपुरम वेरावल एक्सप्रेस ये ट्रेन है, वेरावल से तिरुवनंतपुरम के बीच चलाई जाती है और बहुत ही लाजवाब ट्रेन है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस रूट पर काफ़ी लोगों के कमेंट आए, क्योंकि काफ़ी लोग अभी भी फंसे हुए हैं और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो सफ़र इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि स्पेशल है। जी हाँ दोस्तों, त्यौहार चालू है, त्यौहार के लिए अपने घर जाना चाहते हैं, तो जो भी सफ़र करना चाहेंगे इस ट्रेन से वो जल्द से जल्द इसकी बुकिंग करवा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में अभी ट्रेनों की लिस्ट लगातार बढ़ती जाएगी, लेकिन अब हमें स्टॉप करना होगा क्योंकि समय सीमा ज़्यादा हो जाती है, तो आपका भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहेंगे हम। तो आप बेहतर ये होगा कि आप दोस्तों वीडियो के नीचे आइए, कमेंट कीजिए, आप अपना नाम बोलिए और अपना साथ में अपने राज्य का या फिर अपने शहर का नाम बताइए, ताकि हम आपको आसानी से बता दें कि आपको जहाँ पे जाना है यानी आपके रूट का नाम, तो उस रूट पे कौन कौन सी स्पेशल ट्रेनें चल रही है। कमेंट के माध्यम से आपको सारी ट्रेनों के बारे में पता चल जाएगा। तो दोस्तों कमेंट कीजिए। जी हाँ दोस्तों, हम उसका रिप्लाई आपको जो है कमेंट बॉक्स में दे देंगे। एक ट्रेन ये भी देख लीजिए, नई दिल्ली से रांची के बीच चलाई जा रही है। ये भी ट्रेन चालू हो गई इस रूट पर। स्पेशल ट्रेनों की संख्या को बढ़ा दिया गया। यह हफ्ते में सातों दिन चलाई जा रही है, तो सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपकी जानकारी के लिए अच्छी खबर ये भी है कि आप अब अनरिजर्व टिकट यानी कि बिना आप रिजर्वेशन के यानी चालू टिकट भी अब आपको मिलेगा। आपको दो से तीन घंटा पहले स्टेशन पर जाना होगा। जी हाँ, उसके बाद आपका थर्मल चेकिंग होगा, यानी आपका टेम्परेचर वगैरह सब कुछ सही है तो आपको चालू टिकट दिया जाएगा और आप नंबर लगा के जी हाँ दोस्तों आसानी के साथ ट्रेन में सफ़र कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, और फेसबुक पे भी शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।